Hello friends, welcome back to my new video. तो जी आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो जी आज हम देखिए भारी भरकम बड़ा डबल बेड का कंबल है जिसको कि बिना धोए बड़ी मशीन में हम देखिए क्लीन करेंगे। तो जी चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो जी इस तरह देखिए काफ़ी बड़ा होता है कंबल और देखिए बार बार इतना बड़ा कंबल, अब सर्दियाँ आ गई है, चार पाँच दिन तो सूखता ही नहीं, और हम इसको करेंगे जी इस कुकर से देखिए क्लीन है। तो वो आपको आगे वीडियो से जुड़े रहिए तो आगे आगे आपको पता चलेगा। तो जी इधर बेड के कंबल को बेड पे ही फैला लेते हैं। तो जी ये सारे काम होते हैं बच्चों के, हस्बैंड के स्कूल जाने के बाद मैं बस इजीली ये कर पाती हूँ, क्योंकि फिर सारा काम जल्दी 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 निपटा कर हम अपनी वीडियो इजीली बना सकते हैं। तो जी इधर एक ली है सॉक्स मैंने। तो देखिए हमारे घर में काफ़ी सारी वेस्ट सॉक्स पड़ी होती हैं, तो ये ले ली है, मोटी है काफ़ी। और इधर पहले टेलकम पाउडर लेंगे, कोई सा भी पाउडर आप ले लीजिए। तो इससे क्या होगा, थोड़ी सी कई बार कंबलों में पसीने वगैरह की स्मेल होती है या और होती है, तो उसके लिए पाउडर ज़रूरी है। तो पाउडर का इस तरह सारे बेड पे फैला, हाँ, देखिए थोड़ा थोड़ा छिड़क लिया है। और अब हम अपनी इस सॉक्स को हाथ पे चढ़ा लिया है और इसे ऐसे फैलाएंगे ताकि जो भी थोड़ी बहुत कोई महक है वगैरह है तो वो चली जाएगी। तो सबसे पहले काम हमने यही करना है। अब जी इस तरह फैलाकर फिर हम हाथ पे इस तरह इकट्ठा कर लेंगे, जो भी कंबल में कोई डस्ट है या कुछ और एक्स्ट्रा पाउडर है तो वो सारा इस तरह अपना ये देखिए झाड़ लेंगे तो सारा इस सॉक्स के ऊपर आ जाएगा। तो जी बस एक्स्ट्रा इस तरह फैलाकर पाँच मिनट बाद हम बस ऐसे झाड़ लेंगे, जो भी एक्स्ट्रा ऊपर कंबल पे गंदगी या एक्स्ट्रा पाउडर होगा तो वो सारा हमारा सॉक्स के ऊपर आ जाएगा। तो सॉक्स उतार दी है तो उसको पाँच दस मिनट ऐसे रेस्ट के लिए कंबल को हम छोड़ेंगे। ठीक है जी, अब इधर किचन में आ जाते हैं। तो मैंने गुनगुना सा पानी लिया है, बिल्कुल ठंडा पानी नहीं लेना। और इधर बेकिंग सोडा या कोई आपके पास जो भी है, मतलब ये मीठा सोडा वगैरह, तो वो एक चम्मच ले लीजिए। और अब शैम्पू ले लिया है तो थोड़ा सा शैम्पू या हम एक चम्मच ही शैम्पू ले लेंगे। अब जी इधर एक ढक्कन हमने वाइट विनेगर लेंगे और ये काफ़ी अच्छा है किचन में। देखिए तो इससे बहुत ही ज़्यादा मतलब हमारे किचन में मैंने बहुत सारे टिप्स भी शेयर किए हैं, तो वाइट विनेगर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। और अब थोड़ा सा जी नमक डाल लिया, थोड़ा सा नींबू लेमन बूंदें कुछ डाल लेंगे हम, तो ये हमारा एक घोल तैयार हो गया। देखिए जी बढ़िया से इसको हम चम्मच से या हैंड ब्लेंडर से इस तरह घोल लेंगे। तो इस तरह जी बस याद रहे ये चार पांच चीज़ें हमने लेनी है। और अब जी कोई भी कोलिन की या कोई खाली स्प्रे की कोई भी इस तरह बोतल है आपके पास तो वो ले लीजिए। तो इसमें मैंने भर लिया है, देखिए बढ़िया हमारा ये बन गया जी। तो इसको अच्छे से फिर मिला लेंगे और अब चलते हैं जी आगे का प्रोसेस करते हैं। तो ये बढ़िया हमारा स्प्रे के लिए हो गया। तो इधर जी अब कुकर का ढक्कन लिया है, ठीक है जी। तो ये बढ़िया इस पर मैं अभी आपको बताती हूँ। इधर मैंने एक फटी हुई कोई भी वेस्ट आपके पास वाइट कपड़ा है या फिर बनियान है तो सबसे बढ़िया है, क्योंकि बनियान का कपड़ा सबसे बढ़िया होता है। तो जेंट्स बनियान ले लीजिए। तो मैंने, मेरे पास बेकार पड़ी थी तो इसको कुकर के ढक्कन पे इस तरह अच्छे से नोट लगा देंगे। देखिए इस तरह नोट लगा दिया और देखिए कितना बढ़िया इस तरह हमारा ये बन गया है, ठीक है जी। और अब आगे अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो हमने ये घोल पानी का बनाया है मिश्रण, तो इसको स्प्रे करेंगे सारे बेड पे, ठीक है जी। और ये देखिए, और ये ये नहीं है इसको पूरा हम ऐसे गीला कर देंगे कि फिर भी हम सोचेंगे कि सर्दियां हैं, धूप भी नहीं है तो कैसे सूखेगा, तो उसका भी सोल्यूशन मैं आपको आगे बताती हूँ। तो जी इधर अब क्या करना है, सारे कंबल पे स्प्रे कर दिया और इस तरह फेरते रहना है। और आप देखोगे कुछ ही मिनटों में हमारा ये कपड़ा है ना बिल्कुल काला हो जाएगा। इसकी सारी मैल है, गंदगी है, वो हमारे कपड़े के ऊपर आ जाएगी। और इस तरह जी थोड़ी सी देर में ही रिज़ल्ट आपके सामने आ जाएगा। ये देखिए कितना गंद इस पे आ गया। फ्रेंड्स सिरका वगैरह डाला है ना, वो ये है हमारे कोई भी जैसे आ, कोई चीज़ कटने का वगैरह डर नहीं रहता, तो कीट पतंगे से कुछ भी हो तो उस चीज़ के लिए नमक है और जो विनेगर डाला है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है जी। तो फ्रेंड्स इस तरह सारे कंबल की क्लीनिंग करेंगे। तकरीबन हमें पंद्रह बीस मिनट या आधा घंटा भी इस काम में लग जाएगा। ये देखिए जी सारे जो भी रोएँ से हैं ऊपर वो भी सारे हमारे कपड़े के ऊपर आ गए। तो फ्रेंड्स इस तरह देखिए कुछ आ, हमें कोई उखाई नहीं है, बहुत ही इजी भी है, आप ज़रूर अपनाना, मुझे बहुत बढ़िया लगा। इस तरह मैंने दोनों साइड कंबल की क्लीनिंग की है। तो इस तरह जी जब बच्चे स्कूल चले जाएं, हम फ्री होते हैं अपना काम कुम जल्दी कर कर, तो इस तरह के एक्स्ट्रा काम हम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये ये नहीं है कि ये सिंपल वे है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बाकी रिज़ल्ट बहुत अच्छा है जी। ये देखिए हमारा कपड़ा बिल्कुल जहाँ हम हमने कुकर के ढक्कन के ऊपर लगाया है तो वो देखिए वो वो हिस्सा इतना ज़्यादा काला हो रहा है कि आप सारी इस पे जो भी डस्ट है, देखिए जो भी रूह है, कुछ भी लगा हुआ है तो वो सारा हमारा कपड़े के ऊपर आ जाएगा। आप दो कपड़े बदलिए, तीन बदलिए, चार बदलिए, जब तक हमारा कपड़ा ये मतलब डबल बेड का कंबल है वो क्लीन नहीं हो जाता। तो हल्का फुल्का जी हमने स्प्रे किया है और ये देखिए देखिए आपके सामने है दो हिस्से और इस तरह कपड़ा काफ़ी बड़ा है, बनियान का अभी एक हिस्सा मेरे पास और पड़ा है तो हम इस तरह फिर बार बार इस तरह क्लीनिंग करेंगे। तो काफ़ी सारी देखिए कंबल की जो भी मैल है वो उतर के हमारी इस तरह कपड़े के ऊपर आ जाती है। अब क्या करना जी, हम कहेंगे कि इससे स्प्रे करने से, पानी से हमारा कंबल है वो गीला हो सकता है। तो जी ऊपर से आप फ़ैन चला दीजिए। देखिए यहीं पड़ा पड़ा ही कंबल हमारा सूख जाएगा। अगर धूप निकली हुई है तो आप इसको धूप में आधा घंटा के तकरीबन इसको सुखा दीजिए। तो फ्रेंड्स, I hope आपको आज का वीडियो ट्रिक अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट।